पर आप पर आप पर आप पर आप पर आप आप कर दो आप हांज बुड़ियूनिंग काहां तक पड़ा था कल क्या पड़ा विग्राच तूर्थ क्या पड़ा उसमें प्लाष्ट में क्या लाइन लिखवाई थी अब दिली के तौमर किसके सामंत बन गए थे अच्छा कौन सा भी लेक कता है कि विग्राच तूर्थ ने दिली पे कप जागत लिया था उसने गजनी की कौन से राजा को रहाया था खुसरोसाक और उसने गुजरात की कौन से राज ऐसने चानि बनता है था कि अपने पिता को मार देता है Cash को आरणोराज को मार देता है अरणोराज के दरबार में दो जैन विद्वान थे मैं बगद और धॉर्डकों सने एक जैन संपरदाय को भूमी अनुदान दिया था mean करथ में पुश्कर में बगवान विस्नुक्य वो गुज्रात के एक राजा से हार गया था कुमारफाल चालो उसने तुर्कों को अराया और जहां पर हराया उसी जगभ एक जील बन वाई अना सागत उसको उसके पिता ने अपने जीवन काल में राजा बना गी खुँद सन्यासी बन गया था अजे राज अजे राज ने सभिख आपदा अजियर की इसतापना की अलिक किसको रहा था how अजमेर की राजान pó्ड को और अधरमाई करवाए गया लिख मेरिता और प्रिच्राज विजय एक राजा वाता जिसने गुजरात के चलुक के राधा मुल्राज प्रथम गोहर आया था विग्राज सेकिंड और बढ़ोंच में किसका मंदिर बनवाया और याजमेर के चौहानों की कुल देवी थी एक राजा 108 जीतता है उसके बेटे का नाम क्या था जिसने कहाँ चौहान रज्य के शसापना आत्म प्रभा किसकी रहनी ती कौंशे भगवान की पूजा गरती कौंशे जील में कितने धीपक जिलाकर किसमें निपूंड थी वो पहला स्वतंतर चौहान राजा कौन था इससे पहले चौहान किसकी अधीन थे प्रतिहारों का र उसने इस थापना कभ की थी एसा कौन्छी किताब गती है परबंद को स्थ किसने लिखी थी राजे सेखर च्वहानों का उत्पती स्थाल कौन्चा है यह कौन्चे जील के आसपास का चेतर है कौन्चा इत्यास कर कता है उसके चारु तरप रहते दे रामकरन आसोपा इसलिए लोग क्या केला है चवहान केला है राजदानी कौनछी थी ऐच चत्रपुर आजकल अपने क्या बोलते ना गोर बोलते कौनसा अभिलेक कता है कि इंदर के वंसर्ज थे राइपल का श्यवाडी अभिलेग। कौन-कौन कताई ये लोग विदेशी थे। जैंस्टोड, विलियम, क्रुक और विंशेट इस्मित। कौन कताई ये लोग ब्रहमन थे। बिजोलिया अभिलेग, चंद्रावती का लेग, कायम, रास और दसरत सर्म। कौन-कौन से अभिल अजमेर अभिलेग। और एक इत्यासकार गौरी संकर हिराचंद ओजा। कौन कताई अगनिवंसी थे। चंदबरदाई अपनी कौनशी किताब में कता है। कौनशे रिसी। कौनशे परवत पे। यग्यक अगनिकुण से कितनी जातियों पनी। कौन-कौनशी। सबसे अंत यह इदर राज़स्थान क्यों आया था। मरातों का बढ़ायती सेनापती बन गए। कहां-कहां टेक कि उसने। और विल्यम फ्रेंग्लिन की बुक का नाम बताओ। हमारे प्रदेश के लिए राज़स्थान सब्द का इस्तेमाल किस ने गया। उसने कि राज़स्थान क्य जास का उसकी बुक का नाम बताओ देखे एनाल सेंट एंटिक्रिडिज अप्राजस्थान इसी का एक और नाम सेंट उसकी एक और किताब का नाम च्वहानों का शासन कौन-कौन शी जगह पे था सांबर आजमेर रंतंबोर नाडोल जालोर सिरोही बुंदी और इती बादे बड़ी चलो आगे पड़त कर लास्ट लाइन हमने एक लिखी थी कि इसने दिल्ली पर विजय प्राप्त कर ली थी ऐसा बिजोलिया का अभी लेक करता है और दिल्ली वाले तौमर थे वह अब चवहानों के क्या बन गए थे सांब चामंत बन गए दिल्ली के पास में हर्याना की तरब जब नीचे उतरके आते तो वहां पर पहाडियां जिन पहाडियों का नाम है अग्षिवालिक की पहाडिया ब्लंबे पथर पे लिखते हैं उसको बोलते है तो कौंसा इस्तंभलेक है ? सिवालिकbijक के राज़े राज़ी के पासे हैं अंधर नगदेन के पाहड़ीयों में इसलिए अपने कई बार इसको बोलते हैं दिल्ली सिवालिक वाद में यह बहारत में यह अभी लेख लगवाना किसी राजाً ने बड़े तोर पर सुरू किये थे तो वह राजा और हाया अचो नाम का एक रॉटा जिसने अभी लिख लगवाने शुरू कि ए आसोक कि निहारना में एक जगह पर एक पीलर लगवाया इक South नीLoulla नाम էान, जिसने अपना एक लेख लगवाएं one pillar पर लेख लगवाएं 7 परग्राफ लेख लख लख? एक पिलर के ऊपर अब हम लेख लख लिखा वाग्राफ है? engine आभी Fraga वह काम लख लख वी बाग्राफ रख में लख लखाक है लेख कर लकाये लेख म्मंत लेखिफ कर लाख लिख नीचे वली जगए खाली, नीचे वली जगए? खाली. आसोक के बारासो तेरासो साल बाद में वा Tightra Chaturth आसोक के भी लग भगे? बारासो तेरासो साल बाद में कौन होते आपना विग्राज Chaturth विग्राज Chaturth पुर्ण विखे शित गया этим तो इस फिलर पी ल्एक है ओपर तो प्लोर के नाम पर क्या बोलता है तो प्लोरत पीं पर रेंगी को से कोई अलग नहीं पर अपणने?, आपम्ने को याद कैसे रखे हैं तो दीडिया गाहूं लाम पर निचे वालेगाव opposite ऊत शैजिवाड़िो के नाम से ळे दिया विगराज चतूर्थ के भी 300 साल बाद डिली में एक सूल्टान बनता है फिरोस्तोगलक कौन एक नय राजा बनता है 202 तोफ रभागी तरफ भी तोफ्तो फैक एक पिल्लर बड़ा पसंदा या क्या लिखा भाय था उसके पल्ले न года फिल्लर बड़ा सांद्र पालिसिटी सांधार केविटी की दूर से चमक रहा था उसने गा उखाड़ो वह पिल दर उखाड़ के लगा देता है दिल्ली कहा लगा देता है तो हमें यह बाद में जब लोगों न इसे पढ़ा था अंगरिजों न पढ़ा काहां पर इसको दिल्ली में इसलिए उपरवाले कणकर का दिल्ली टॉपरा के नाम कर दियास है तो टौपरा मिला कहांसे दिल्ली और निचे वले की नाम तेशान टिया तो ची वालिक पाधेशन का लेकिन मिला कहांसे अब दो हो छीज़ कोई यह पूछे दिली गिस्तंभ लेक ने लगवाया था कि या अभीले कोई स्फिक्ट ने लगवाया था 3300 म जया हिए है असोग के दिल्ली तोपरा इस्तंभ लेख लगवाया था ही इंस्टोल्ड दिल्ली सी वालिक पिलर एडिक्ट इंस्टोल किया इसने वहां पर ही इंस्टोल्ड दिल्ली सी वालिक पिलर एडिक्ट इसने दिल्ली सी वालिक पिलर एडिक्ट इसने दिल्ली इस्टम्भ लेक लगवाया था, इंस्टोल्ट दिल्ली इस्टम्भ लेक्ट, लाइन चैंजगर की लिखना, यह असोग के दिल्ली टोप्रा इस्टम्भ लेक्ट के ठीक नीचे लिखा गया है, यह असोग के दिल्ली टोप्रा इस्टम्भ लेक्ट के ठीक नीचे लिखा गया ह इट इज रिटन राइट अंडर दिल्ली टोपरा पिलरेडिक टोप असोका यह असोक के दिल्ली टोपरा इस्तंबल एक के ठीक नीचे लिखा गया है इट इज रिटन राइट अंडर दिल्ली टोपरा पिलरेडिक टोप असोका असोक के दिल्ली टोपरा इस्तंबल एक ठीक नीचे लिखा गया है असोक वाली लाइन को बॉक्स बंद गरो तागी पता रहे गे यह लाइन अलग है अलग है और सुनना मेरी बात असोक वाले अभी लेख में क्या लगा वाए एंशेट में आप पड़ोगे आप पड़ोगे असोक ने तो अपने रज्जे के बारे में लिखवा यह था क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए तायब की बाते हैं जनता को क्या करना चीह राजे की अपने वाले की बाते हैं चाहूंगा और मैं ने तुरकों को पीटकर अटक नदी के पार भगा दिया है मैंने तुरकों को फीट कर अटक नदी के पार भगा दिया है मैं चाहूंगा कि मेरे उत्रा धिकारी तुरकों को अटक नदी ना पार करने दे मैं चाहूंगा कि मेरे उत्रा धिकारी मतलब मेरे बेटे पोते पड़ पोते सड़ पोते लड़ पोते तुर्कों को वापस कौन सी नदी ना कर उसकरने दे मैंने तुर्कों को हरा कर भगा कर कौन सी नदी के पार भगा दिया है मैं चाहुँगा कि मेरे आनेवाले जो वनस रोग में तुर्कों को कौन सी नदी नापर करने दे एसा कौन कर रहा है अपने कौन से अभी लेक में डिली से वालिक इस्टंभ लेक के अंदर विग्राच चतुर्थ करता है कि मैंने तुर्कों को अठक नदी के पार भगा दिया तदा मैं चाहूंगा कि आने वाली पीडिहां भी तुर्कों को अठक नदी पार यह 1157 के आसपास की ब जोबी बढ़ा राजा ओता चोटे राजा ओंगो उसके साथ से ना लेकर जाना पढ़ता अकपर एक बढ़ा राज है तो संदी नकाईगा तो संदी करेंगा लेकिन अठक नदी पार नहीं करूंगा क्छोंछी नदी पार नहीं करूंगा अटक नदी के पार लडने के लिए नहीं जाओंगा और तुन जहां बेजेगा लडने के लिए जाएंगे लेकिन अटक नदी पार नहीं करें ऐसा कॉन राजा करेता है outta serem fotumicu ohan娘 कहा raja brau किसके साथ संदी एक इस इसके भी लगबग 100 साल बाद, बिकांदर में राजा होता है करण सिंग, बिकांदर में राजा कोन होता है, करण सिंग नाम करके बिकांदर में राजा होता है, मुगल बाद सा औरंग जेब, मुगल बाद सा कोन है, औरंग जेब करण सिंग को राजस्थान के बाकी सारे राजाओं क अटक नदी के पारे गया पी ले पी आटक नदी के पास ले जाका और उसने अपनails राजास्तान कि राजाओं करनी है लेकिन अपने राजस्थानने बगावत कर दी कि अम ड़ij नीए करें और बगावत करने वाला कोंसे राजा के लिए, कौंशी नदी के पास में, कौंसे बाशा की के नाम था है जिसकी मुवी देखते आप बाजीरावी मस्ता नी वो जो माजीराव बललाल था वो एक बार वापस करता है कि में माराठों गार्भ जंड़ा अटक तक पहुरा दूगा मराठों का जंडा कहां से कहां तक फेरा दूगा अटक से कटक तक मराठों का जंडा फेरा दूगा मतलब ग्यारा सो सत्तावन में चवहानों का एक राजा विग्रा चतूर्थ करता है कि मैंने दुस्मनों को मार के अटक के पार बगाया है पर मैं चाहूंगा कि इनको क्या ना पगावत करता और अटक नदी के पार जाने से मना कर देता है इसलिए बाकी राजा उसको उपादी देते हैं कौन सी जांगल दर बादसा और उसके भी 17-80 साल बाद मराटों का पेश्वा बाजीराव बल्लाल कहता है कि मराटों का जंडा कहां से कहां तक होगा अटक से कटक इ बाउंडरी कहां से कहां तक है अटक से कटक परता है उडि-सा में कटक कहां पर और अगया की बंगाल की खाडी में उडि-साक अननर ridiculous जहांपर صبح अंदर बास का जन्मुआ तो आपने समझ में आगे कि अपनी पूर्वी सिमा इस्टरंड बाउंडरी जो वो दो बंगाल की खाडी यह भादी आगे दूसरे अज़ा जाएंगे वैसे बंगाल की खाडी तक अपनी सिमा बंगाल की कि काड़ी में वह जो जगाए उस जगह का नाम क्या है कॉंसी जगाए अटक पकिस्तान में है अटक कहां पर है आपके नदी है सिंदू सिंदू नदी पहडों पहडों में बैती है मल्ले में उधर निकल के तिब्बत की तरफ से निकल के आती है पहडों में बैती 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 पकिस्तान के अंदर जाती हिंदूस्तान पूरा पहडों में क्र वहां पर एक छोटी सी नदी है जिस नदी का नाम है अटक जो सिंदु में आके मिलती है अटक नदी जो मैदान पना थी उसका नाम क्या हो गया अटक का मैदा वहां पर अटक नदी आगे किसमें मिल जाती है सिंदु तो सिंदु की साहिक नदी कौन सी हो गई वह अटक नदी भारत की पस्चिमी सिमा है, तो अटक नदी के अब भारत की, हमारे यहां के लोग मानते थे, कि अटक नदी के इधर इधर के जो लोग है, उनकी कल्चर एक जैसी है, अटक नदी के उधर के जो लोग है, उनकी कल्चर अलग है, उधर के लोग गाये खाते हैं, इधर के लोग तोड़ देते हैं इदर के लोग मंदिरों में पुजा करते हैं उदर के लोग मुर्तियों को नहीं रखते मुर्तियां तोड़ते हैं इदर के लोग मुर्तियों की पुजा करते हैं उदर के लोग यग्ये नहीं करते हैं इदर के लोग यग्ये करते हैं इसलिए हमें कल्चरल कियो कि इदर वाले अटक क्रोस कर गए तुमारीन कल्चण भिन होगी यह तुमारी मंदिर तोड़ेंगे यह तुमारी यग्ये बुजाएंगे यह तुमारी गाए को काटेंगे यह तुमारी मूर्तियान तोड़ेंगे इसलिए मैंने इनको पीट पीट के कौन सी नदी के पार बगा दिया अटक और मैं चाहूंगा कि यह क्या ना क्रोज करने पाएं इसलिए हमारी सीमा अटक है बागा बोडर नहीं है हमारी सीमा क्या है बागा बोडर नहीं है सेंटालीस में लाइने खिंज दी होगी पर सेंटालीस में लाइन खिंज के कहें दिया गया गया हमारी सीमा क्या है बागा बोडर ना ना हमारी सीमा वो है जिसके लिए मराठा वंगाल से उजमेकिस्तान चल जाएंगी हैं अटक से अक अटक जानता है कि हमाना भारत कहां।े प्सक्राओं नहीं हैं तो टो बाहरत नहीं हैं। पीछली त्सली सिर्च अटक काह भी में भारत कौंटी या कि हमारे वाली पीडि भी ऐसा कोई भी प्रियास है नहीं कर पाएगी एक दिन महां भारती सचे सबूतों को जनम देगी हमारी आने वाली पीडियां साथ विग्रा चतुर्त अभिलेक को देकर वापस अटक लेने का प्रियास करेगी जब तक सिंद नहीं है तब तक हिंद नही का हैं सिंद पकिस्तान में गारे व भारत कर अश्टरगान में है नहीं तुमारे पास में सिंद जब सिंद नहीं है तपर अश्टरगान को गाने का मतलब भी गया या तफिर गाओ पंजाब गुजरात मराथा द्राविड उतकल बंगा कम से कम उसको निकाला जाए मुझे असकर से करेंक्द निकाला उनके मन में रहा होगा हैगा कि आज नहीं है लेंगे ऑगत कर लेंगे फिर फिर हमारी सीमा कहा से कहां तक होगी वर पाद मीचोब करके आज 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 अंदर पिछे सपूत शोड़ गया था हम है उन सब होतों ने आज नाम रोशन क्यार जंडा एक बार फिर हमारा अटक से कटक यह तो अपने भारत के अभिलेखों की बात बताई क्यार कंट्यूनुटी देखिए हमारे लोगों का एक वो विचारों का परवादे के फ्लो देखे तूट नहीं रहा है बनाब 1100 में एक अटक तक हमारी पाउंडरी इधर अटक तक आपड़े हैं मैं क्रिकेट का बड़ा सोखी मैं अभी लोगडाउन में निकम मही बैठा था कहां तो कुछ था नहीं तो यह यूटूब पे वीडियो देखते रहता पाकिस्तान वाले सौइबकतर जो बोलर है ते दिन सौइबक रहते हो तो क्या करते हो आजकल तुम जो फ्री रहते हो तो उसने का कि हाँ अब मैं थोड़ा यह फ्री रहता हूं वरना पहले सुब जल्दी उठना प्रेक्टिस करना फिर मेच खेलने के लिए जाना इधर जाना उधर जाना वो चलता रहता था आजकल मैं बुक्स पढ़ संभ प्रडिक्सन से भविषय वाहन्यां किया बात कर तो बहुते मितलों अगे भी बात बता दी कब लिखे गई थी इसने चिए साल पहले और आज की बात है ने ठखिना पड़ा था। उसमें लिखाऊ है यह जोड तूह ये तो चौड़तूं यह राजय माराजाओं की बात है उसुए भुख में यह होता है तक्सीम का मतलब भीबाजन तक्षिम न तारम किया होता है विबाजन कि सेंटा तुल होगा एभी लिखा वैर भादविंस ने गार बंटुवारे छंगे अंदर पाकिस्तान जीते गा भारत पाकिस्तान के पीच में करता है और युद होगा और युद निवो जीते गा पाकिस्तान जीते lord था विक्टरी प्रेइड करता है पाकिस्तान बाग है दो पाकिस्तान यह पाराथ से चार युद लढ़े हैं accelerate आए दारत था पैंसे底-वय और नाइष पटी वन नाइन टे-ट ररे टीस प्टी ना न relativelyлохी। है ज़िस नीं किom रहाएं सेवंटीवन वाले के लिए जूट बोल जाए किएंगी सेवंटीवन में पाकिस्तान के पिच्छाण में 1000 अजयार स्यनीकों सरेंडर कर दिया कि दुनिया के इतियास में कई नहीं कि इतने भरी भरकम सेवन कुन एक साथ सरेंडर किया हो किते कर गए हमारे पास फोटो है इसलिए पाकिस्तान यह दी कहें कि मैं 71 में जीत गया तो लोग दिखा देगी यह और मुझे वह फोटो बड़ा अच्छा लगता है जिसमें हमारी आर्मी की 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 ओपिसर है इस्टन कमांडर के ओपिसर हुआ करते है उस ताम हमारी पूर्वी कमांड की ओपिसर थे जगजीत सिंह अरोडा क्या नाम था जग्गी जग्गी बेठे में और जग्गी के पास में ऑम ऒ करते हैं नाम है जिस स्रेंड़ किया था निया ल QUE नम यह चुरु की ने जहें कर आद बेदे आंवर दिए अर यह त pryगा है और यह चुटो करुब्वाए था लिए नै को मतलब हो मतल mu हतियार रख रख तो उसने हतियार रक रेंख reflects है और इधर जगी बेठे में और यह जो साइन कर रहा है कि हम कली गाई हैं तुमारी दूड़ खाई हमने दुपारा तुमारी तरफ लड़ाई करने के लिए नहीं हैं पीछे कुछ आर्मी के ओपिसर और खड़े और आर्मी के ओपिसर में एक सबसे लंबे ओपिसर खड़े वह अपने राजस्तान के हैं सगत स जिन्होंने उसी दिन धाका जीता है क्या जीता है दाका जीतने वाला ओपिसर है वह तो वह आम पीछे खड़े में तो वह एक आर्मी का फोटो है नियाजी ने सरेंडर कर दिया था सेवंटीवन में पिचैन मजार सैनिकों के साथ इसलिए पाकिस्तान में नियाजी सरनेम इ लगाते इमरान खान नियाजी है कि अ मरान खान का नाम के आगी कभी सर्नेम नहीं यह बाखे सब करनेम है उनके और अशेफली जर दारी बिलावल भु égal गयर्टो सहबाद शरीफ नवा चरीफ श्रीफ इन्हारन खाज के आगे क्यों नहीं किर इमरान खान को पताओं यादि में लिख दिया इमरान खान नियाजी तो पाकिस्तान की जंता के बार बार याद आएगा गद्दार बाठे मारेगा फाल तुगेंबर कोई तो पाकिस्तान 71 को छोड़ गए सारी करता ही कि हम जीत गए तो सवय बगतर कता है उसमें यह लिखावा है कि 65 की जंग में हम कहां प्रकपजा करेंगा और कश्मीर प्रकपजा करने के बाद पूरे हिंदुस्तान को फटय करेंगा तो लड़की बड़ी रजी होगे वह एंकर होती होगे आमीन ऐसा ही हो यह सब होना चाहिए मैं अब तक उस वीडियो को जब सुन रहा था तो मुझे हंसी सी आ रही थी है ठीक हंसी वाली बात करें पर जब उसने यह का तो उसके बाद सोईबकतर बोला कि रुको रुको एक बात और सुनो उस किताब में यह लिखावा है कि जब हम हिंदुस्तान पर फटय करेंगे तब अटक नदी के पास दो बार यह दोगा कौनसे नदी के पास दो बार यह जाए हाओ सिगते होगी, अटक का दरिया दो बार खून में बह जाएगा मां अकशर को अड़ किती बार खून में बहेगा दो बार खून के इनदर बेहे जाएगा अटक के पास भारत और पाहिसतान लडेंगे वह लाइन कोई तन्हारी बात का उतना ही बड़ा समर्थक हूंं ईस्वस्य वक्ता को सारी बभुश्य वाड़यां सत्ते हो बहुत जल्दी आमारे भारतिये आर्मी के जवान कहां पर पॉंच जाए और वहां पर किती बार पटक पटक के दोए किती बार ऊज़े और और उस दिन हमारे विग्रा चतुर्थ का उस अपना पूर्ण पुने सच्चा होगा कि मैंने पीट पीट के कौनसी नदी के पार भगा दिया है अटक और मैं चाहूंगा कि मेरे उत्रादिकारी भी उनको कौनसी नदी ना करोश करने दे वह अभी लेक कौनसा है डिली सिवाली पिलर कौनसा है डिली सिवाली पिलर पिलर नहीं है सूल कितरे चुबना चाहिए एक एक बच्चे को याद रहना चीए कि हमारी सीमा कौनसी है क्या पता हम आंखों से देख पाएंगे एक बार फिर हमारा जो बोडर होगा हो कौनसा होगा और अगली पीडी जो कम से कम यह न कोई कर राकूए का बिसलपूर कहा पानी पीतिया अपने यह बिसलपूर टॉंक में एक सहर पड़ता है इस बिसलपूर को बसाने वाला विग्राच चतूर थी था बिसलपूर को बसाने वाला कौन है और इसने यहां पर एक तो बनवाया तालाब क्या बनवाया मैं कल से इसने बिसलपूर नगर की स्थापना की, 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 इसने बिसलपूर नग कि तदा यहां पर तालाब वस्यू मंदिर का निर्मान करवाया उपने बिल्ट ए पॉंड एंड सिव टेंपल हियर विसलपू तॉंक में जगह है ना पूच रहे हो गुझ पॉच रहे हो कुछ हां अटारी बागा उसाइड में पढ़ता अटारी आपने साइड में इक पाकिस्तान वाली सइड में है बागा अपनेवाल साइड थैंप अटारी बोलते है पर बॉल्सान economy 57 में बगा ब्रबागब्योडय ओड़र हो रहां किया लि विगरा चतुर। चवहानों की राजदा नहीं कौन ची है? अजमेर? अब तो अजमेर आगे ने, अब कहे नागोर है? फिर मैं कहते हो रहा हूं चलते चलते अब कहां तक पहुंच गए थे? अजमेर आगे तो अजमेर में इसने बच्चों के लिए की स्कूल खोला जाए तो कहां पहोला गया? अब्हुरान मतला होता है? अब्हुरान के मतला होता है? कंठो का अबबुषण का अब्हुषण विढ्या कीृद्ध में लिए विद्ध्धिया क्म है इसलिए अभुन नामी चांकटे जाओ स्रेश्वती मिशू Alrighty? कॉम जुरां का लैविद्धिम का ऊठ में एक और कुटपुदिन अभग ने इस वाड़ सालत ओड दिया इस वाड़ साला को और तोड़ के यहां पर बना दी मस्जीद था है तोड़ के यहां पर क्या बना दी मस्जिद इस मस्जिद के के पास में एक को संत रहते हैं जिन संत का नाम है पीर पंजाबसा कि संत का नाम क्या बता हो दोगे पीर पंजाबसा कौन सी मस्जिद के पास रहते हैं जो कुतु बुदिन अभग बना की गया है कौन से संत रहते हैं बता हो दोगे इन पीर पंजाबसा यहां पर रहते हैं इन दिन का उर्ष लगता तू एंड हाफ देज का यहां पर उर्ष लगा करता कौन से संत का किसके पास में कौन सी मस्जिद की जहां दाही दिन का उर्ष लगता दो दाही दिन के उर्ष वाली मस्जिद दाही दिन के उर्ष वाली मस्जिद आज कर अपने इसको बोलते हैं दाही दिन का जोंपडा कि या बलते हैं इसको हें तो यह वास्तों में क्या है एक संस्क्रीट पाड़ साला संस्क्रीट पाड़ साला किसने बनवाई कि कहां पर बनवाई कि क्या नाम ता उस पाड़ साला का तोड़ा किसने तोड़ के क्या बनाई मस्चिद उस मस्चिद के पास में क्या लगता है कितने दिन का किसका इसलिए मस्चिद क्या कराती ह पर ले बड़ी बाते हैं? लेखो. पर लेखो. कालांतर में कोतोबुदिन एबक ने इस पारसला को तोड़ दिया. कालांतर में कोतोबुदिन एबक ने इस पारसला को तोड़ दिया. चता इसे एक मस्चिद में बदल दिया. चता इसे एक मस्चिद में बदल दिया. जिसे एड़ाही दिन का जोंपडा कहा जाता है. जिसे एड़ाही दिन का जोंपडा कहा जाता है. इसको बॉक्स में बंद करो. कोतोबुदिन एबक वाली बात को बॉक्स में बंद करो. जा इस मस्चिद के पास नियर्दिस मौस्क . दढ़ी दिन का वृर्ष अयूजित किया जाता है also. पीर पंजब साह का दढ़ी दिन का वृर्ष अयूजित किया जाता है. 2.5 डेज उर्ष औपीर पंजब साइसल इस सेलब्रेटड. पीर पंजाब साहा का दाही दिन का उर्स आयुजित किया जाता है टू एंड हाफ देज उर्सो पीर पंजाब साहा इस सेलब्रेटिड पीर पंजाब साहा का दाही दिन का उर्स आयुजित किया जाता है तो एंड हाफ टेज उर्सो पीर पंजाबसा इस सेलेबरेटेट पीर पंजाबसा का ड़ही दिन का उर्सायोजित किया इसको भी बॉक्सम बंद करो लग से इसकी पिता जी थे अरणो राज में नाम बताओ देख़ेंगा में नाम गों से सूरी याद रखना आप से आगे जहां सूरी नाम देखो मतलब वो जेन है जहां सूरी नाम देखो मतलब वो शेर सा सूरी को छोड़ गए करना फिर क्या टाबर शीडियों में पकड़ लेते मेरे को सैब हमें लगता है आजकल वुढफा आगया आपके जिए ठोड़ी कम याद रहती है आपने का सूरी सारे कौन है जहन तो इससार सा मानते हो गया तो ज्याण रखना उसका नाम सेर सा सूर है उसका नाम क्या है गलती से शेर सा सूरी हो गया उसका वो सूर सामरज्य है उसके सारे परिवार के नाम क्या गया कि सूर लगावा अदिल सा सूर, सिकंदर सा सूर, इसलाम सा सूर उसके नाम क्या गया बगवान जाने कौन सूरी लगा गया बगयो शेर सा सूर है सूरी है जो सर कि लास में सुना करो ज़्यादा, बोला करो कम, लिखा भी कम करो बले, सुना ज़्यादा कीजिए, सुनी भी चीजें इस्ताही रती है, लंबे समय तक याद रती है, कई बच्चों का पूरा-पूरा ध्यान केवल लिखने में रता है, कि नोट्स बनाने अपने, यदि आपका आप से सुन्दर राइटिंग में कि वो दुकांदार उनको बेचने तो अच्छी सी राइटिंग में लिखवा रखें उन्होंने पूरे नोट्स ही मिल जाता है फिर तो नोट्स खरीद लिये जाएं क्यों यहां पर इठाशी जार रूपे लगाए जाएं गर पर बेठके पड़ लिया जाएं यहां आए हैं केवल इसलिए कि सुना जाए खुब सारी बाते सुनी जाए क्लास में टीचर जो लिखवाता है उ को आपका व्यक्तित्व विकास करती है वास्तों में वह चीजों को जोडती है आपके याद करने में चीजों को सरल करती है इसलिए सुना किजिए दत्त चित्त होगे पहली बात तो यदि आप कहीं चूख जो होता कि आपने को लगता है कि सर के साथ साथ नहीं लिखा तो प पड़ेगा, आप ग्रहा को, हमारे में गुरु वड़े कोई गुण नहीं है, विशुद्ध वैपारी हैं एकदम, आप एक एक टाबर को देख के अमारी आंखे समगती इठाशी जा रहा आगे, गुरु गुरु वड़ा को चाही नहीं, मैं सुबही कोई बेच केंदर के गु अपने बुड़े थाड़े हो गए जब लोग आगे क्या खा रहे हैं, फिर उसने नहीं सार, आप तो गुरु वड़ा के दो खान चे माना नहीं, मरा यह गुरु नहीं, मेरे में तो गुरु वड़ा कोण सा लखन लगा बाया बाएं, बटन उपर से खुले वे दड़ी करने की आव सकता नहीं, तो तो यह हाथ मिला आगर का हाई राजबीर, मैं ज्यादा राजी हूँ, आप तो आपने आराम से यह सवाल पूछ सकते हैं, इसमें तनिक गभरने वाली आव सकता, जागोग रहा के, पहली बातों पीछे रहोगे नहीं, मैं एक लाइन को 6 बार ब आपको आपको हमेसा दुबार बता दी जाएगी, कर बार इतने बच्चों को देखके सोचते हैं, यार 500-600 बेठे हैं और इनके अंदर भी खड़ाओंगा, अपनी बेष्टी हो जाएगी, जिसने के सरम उसके फूटे करम, इसलिए इन मामलों में सरम करने की कोई भी आउ सक अजम करता है, तो वग्राच चतुर्थ कई दरबार में एक जैन विद्वान रहते हैं, उनका नाम है, गोस्टूरी बिग्राच, नहें आपको हमेंसा कहते हैं कि थिन्सा नहीं करने चिए, क्या नहीं करने चिए? पेंसर सही बत है थिन्सा नहीं करने चिए अरे यारे ड़ वोडी वोडी बनाने के लिए सब करना पड़ता है का एक दिन तो टालो रहे कम से कम तो फिर विग्राज चतुर्त ने कहा कि एका दसी की दिन जी वत्या नहीं की जाएगा कि कौंसे दिन 11 कि आज है आज कोई भी नॉन्वेज नहीं खाएगा क्योंकि कौन कहें कि कहें थे कौ कोई पूचे का कौंसे चोहांद राजाने जी वत्या पर रोकुंइ लगा दी ती कौनसे एक दिन के लिए एका सोया एसा कौन से जर्ण विद्वान की करने पर क्या लेखो दर्म गोस्य सुरी के कहने पर on advice of dharm गोस्य सुरी इस ने एकान सिग दिन जीव हत्या पर रोक लगा दी थी इसने किसने? विग्राच अतुर्थ ना? फिर विद्वान व्यक्तिवावे विग्राच अब विग्राच ने नाटक लिखा उस नाटक का नाम हरकेली नाटक का नाम क्या है? दुबारा बोलो प्लीज हरकेली बोलना हना हरकेली याद रखना कई बर कई ताब यह इस नाम को बोलते है हरीकेली क्या बोलते है? इनमें रात दिन का अंतर है हर हर का मतलब है शिव जी हर का मतलब क्या है हरी का मतलब विष्णु शिव जी के नारे लगाते हो तो आप हरी हरी महादेव करते हो गया हर हर महादेव इसका मतलब हर का मतलब क्या होता है और हरी का मतलब क्या है आगे काम आईगी ये बात आगे प्रेवाची याद करोगे तो याद करोगे विष्णु के प्रयावाची तो हरी सिव का प्रयावची तो हर और काम आएगा कि लक्षमी का प्रयावची हरी प्रया लक्षमी का प्रयावची और पारवती का प्रयावची हरी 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 प्र हर का मतलब सिव केली का मतलब सिव का खेल सिव ने खेल दिखाया सिव ने ग्याम दिखाया किसको अर्जुन को किसको दिखाया अर्जुन में एक बार कमंड आ जाता है अर्जुन ने का कि मैं किसी से हार ही नहीं सकता मेरे देशा कोई भी धनुष चला ही नहीं सकता मैं सबसे अच्छा दनुष चलाता हूं बगवान सिव ने उपर बेटे-बेटे सुना कि यार अर्जुन नीचे खड़ा अर्जुन को आऽख का कि ओ डूको गाए अर्जुन को कर रहाया गया और अपने थीर चल आने का करते हैं यूद्य करते हैं आपस लिए भगवां शिव अर्जुन को हराते हैं अर्जुन बशुन को कहते हैं कि घमंड नहीं करना ज़िए अर्जुन को दिर्सन देते एक मैं हूँ या थै कि अछूड रहा हूं तो यह चोड रहा हूं वोहां अहां। हाज थे ए गया जिसका नाम था किरात अर्जुनियम क्या नाम था किरात का मतलब क्या हो गया सिकारी सिकारी कौन बन क्या है किस से आके लड़े इसलिए नाटक का नाम क्या हो गया और यह नाटक लिखने वाले अपने बहुत महान विद्वान वे भार्वी कौन विद्वान वे पर भार् को अधार बनाके इसी बहरवी की किताब को बेस बनाके हमारे राजा नहीं जो नाटक लिखा उसनौत को नाम क्य क्या है से मेखी बात आई बहुत कीरात अर्जुनियम क्या दों या क्या क्या ही हरकली थोड़ी- jurisdiction किसने दौग जौनीयम किस ने लिखा और इसी के आदार बना पुस्तक लेगी थी रोटे नमट हरक oy i.e याद रहीगा न हरी के लिए नहीं बोलना बढए क्या बोलना कि इसको इसने हरकेली नमट पुस्तक लेगी थी रोख लrendo हरक केली से कुछ पॉलकेल, पर आधारित है, It is best on kiratar junyum आध बढर भी, यहान भार भी के किरातर जुनियम पर आधारित है, इस बहत का मतलब क्या होता है, शिकारी, बोक्स वस्फवरा बसदोगर इसको, किते प्रेयवाची याद हुए शिकारी का प्रेयवाची क्या हो गया कि रात शिव जी का प्रेयवाची हर विस्नु जी का प्रेयवाची लक्षमी का प्रेयवाची हरी प्रिया पार्वती का प्रेयवाची हर प्रिया याद रहेंगे सारे लिगो दर्बारी विद्वान इसके क्या नाम बंदेगा किसके दरबार में सौम्दयों बताओ देगे विगराज चतूर्त इसलिए इसकी बुक का नाम हो गया ललिट विगर राज क्या नाम हो गया बुक का ललिट विगर राज कि या नाम बुक का करे वास्तव में तूइ बुक लविश्टोरी है यह विगर राज की और उसकी एक राणी करेम कहांदी उसकी नहां था देशल environment तुर्थ होर देसल ड्यवय अपने प्रेम में पागलों वर सुवखे थे, उन्हें दिनों के अंदर गजँिय finans सब्खेंड़ा खिश रहा कर देथा है। गजदी तदिन का रएजान कौना कर देता है? खुस्रोंसा को पिरता वा अठक नदी तक लेकि जाता है क कहा तक लेके जाता है और उसे अठक नदी के पार बहगा कि आतार उसके बाद Denali तो उसलोग है दोर वह होगा है तो वह दोर्ज थी ऑभिलेख में नहीं बीड़ा था Over we किसको बगल में लिखा पर जब किताब पढ़ते तब नब वा रट भूसर और कृजणी को रहा था आ shaken यहां कोई आपकोई पूचे गजने के खुशरों सागो विगराज ने हराया था ऐसा कौन किताब में लिखा है कौन के र sabemos कि इस ने सी इस किताब यह किसी प्रेम का नहीं है इस पुस्ते इस पि lle Vigaraj Chatur tata Desal Devi ki Prem-Pahani, Prem-Pahani ka also가는 वर्णन," Love Story of Vigaraj 4th and Desal Devi is mentioned, that is described in this book, वigaraj Chatur tata Desal Devi ki prem-Pahani, Love Story of Vigaraj 4th and Desal Devi ka वर्णन, is mentioned, Vigaraja Chatur tata Desal Devi ki Prem-Pahani ka वर्णना, Love Story of Vigaraj 4th and Desal Devi is mentioned. किसका वढ़ना ने बताओ जगे विग्राचा तुर्थोर देशल देवी की प्रेम काहनी का वढ़ना इसी में निचेक लाइन और लिखो फिर इसको बॉक्स समद गर लेना ना इसी में और लिखो इसी पुस्तक के अनुसार एकोडिंग डू दिस बुक इसी पुस्तक के अनु यह को घराया था इस एक ड़ेटी गजनेच कि खुशरो शा यह अनु बता इतीरे मिने बातों जिसने गजञे के खुश्रोशा को हराया था इडिफीटेट घजनेज किंग खुश्रोशा जैसने गजनी के राजा खुश्रोशा को हराया था लिग उपादियां विगराच चतुर्थ की उपादियां कौन सा नगर बसाया था अब ही थोड़ दर पहले हम पढ़ रहे थे विसलपुर इसलिए इक बादी है क्यों पादी है है विसल देव दर बार में कवी रते खुद कभीता यह लिखता कव लिखता इसलिए ऐक बधी हो की कभीयों का बंधु है वैं ть Carmen की पने दूंkelnा ऑफो इसलिए बंधू है कि कभीयों का बंधू है एक किल हमने बात कि कि गोविन थड़को उपादी दीगी वेरी घट इसा कौन से किताब में तो प्रिचुराज विजय तो विग्राज किसकी थी विगराचा तूर्थ की तो लिख लो कॉष्टक में प्रच्वराज विजय के अनुसार एक ओडिंग तू प्रच्वराज विजय के अनुसार एक ओडिंग तू प्रच्वराज विजय के अनुसार एक ओडिंग तू प्रच्वराज विजय सटोंपर में दो किताबों की लाइन लिखवाई गये एक मईधिस को खुद निकैती कौन से किताबली सговगory किताब हरकेली एक means किताब जो सौम देवने लिखी सोम देवने कों सी किताब लिखए लगी इन दोनों किताब गयित्राइने को इन कि स्कूलों में होता है गाउं कि स्कूलम जाते हैं तो यूं वो दिवारों पर लिखे होते हैं शिडी चॉंच बर ले गई नदीन घटियो नीर दान किये धन्ना घटेर कहगे दास बड़ा भया तो क्या भयार जैसे पेड़ पंची को चाया नहीन फल लागे रेमन दागा प्रेमकान मत तोडो तूटे से फिर जुडे नें जुडे वेसे वेसे यहां भी लिखिया है आपको दो ही आदें यार खूब सारे संस्कृत पाड़ सालागी दिवारों पर कौन-कौन अन वल्स आप संस्कृत श्कूल हरकेली तथा ललीच विग्राज की पंक्तियां खुदवाई गई थी हरकेली तथा ललीच विग्राज की पंक्तियां खुदवाई गई थी कि बंद कर लो कि यह जो लाइन लिखें दो इनको अलग से बंद कर लो कि विग्राज चतूर्थ तो अपना 1163 के आसपास उसकी म्रत्य हो गई विग्राज चतूर्थ के मरने के भी 300-400 साल बाद उसके मरने के 300-400 साल बाद अपने राजस्थान में एक राइटर वा जिस राइटर का नाम नर्पति नल है कि राइटर का नाम क्या है उसके दरबार में नहीं है उसके मरने के काफी साल बाद नर्पति नाला निक बुक लिखी जिस बुक का नाम है बिसल देव रासो क्या नाम बुक का बताओ देगे बिसल देव रासो तो कोई पूछेगा आपसे कि बिसल देव रासो किस ने लिख धरबार में उसकी काफी साल बाद में इसने किताब लिखे रुस किताब का नाम कै नाम बताओ दुबपर हुर विशल देओ और सुनो थुड़ी सी बात यह जो क्या ए गोडवरी भासा में कि बुक कौनसी बासा में गोडवड़ी बासा में बैसिकली अपने पस्चिमी राजस्थान में पूरे में जो बासा बोली जाती हो बासा है मारवड़ी पस्चिमी रास्थान में जो बासा बोली जाती हो कौनसी है मारवड़ी बासा है गोड़वड़ी मारवड़ी का एक प्र याहुए बürभभधिया इस इलाके को बोलते हैं गोड़वाड के बिच बीच बीस रिलाका कौनसे बीच बोली जाती है बूसे कौन से जिलों में बूली जाती ए है कि इलाका कहां से कहां तक बाली से लेके आहौर इसके बीच का इलाका क्या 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 कि लाता है गोडवाड तो यहां कि बूछ प्रकार है उसे चुह K50 बिशहळशा लिखी लिके? नरिखोु निचा ये लग से लिखना। नुटेव रासो नामक पुस्तक लिखी। नर्पती नाले रोटे बुख नम्ड विसल देव रासो नामक पुस्तक लिखी। नर्पती नाले रोटे बुख नम्ड विसल देव रासो नर्पती नाले ने विसल देव रासो नामक पुस्तक लिखी। यह पुस्तक गौडवाडी बासा में लिखी गई है। इस बुक इस रिटन इन गौडवाडी लेंग्विज। यह पुस्तक गौडवाडी बासा में लिखी गई है। इस बुक इस रिटन इन गौडवाडी लेंग्विज। यह पुस्तक गौडवाडी बासा में लिखी गई है। इस बुक इस रिटन इन गौडवाडी लेंग्विज। इसको बॉक्स में बंद करो। लाइन चेंज करके वापस लिखो। गौडवाडी मारवाडी की एक उपबोली है। गौडवाडी सब डाइलेक्ट ओप मारवाडी। गौडवाडी मारवाडी की एक उपबोली है। गोडवाडी इस सब डाइलेक्ट ओप मारवाडी, गोडवाडी मारवाडी के एक उपबोली है, गोडवाडी इस सब डाइलेक्ट ओप मारवाडी, जो कि बाली से अहोर के बीच बोली जाती है, जिलों के नाम लिख लेना कोश्टक में, जो कि बाली से अहोर के बीच बोली ज जाती है, which is spoken from Bali to Ahor, जो Bali से Ahor के बीच बोली जाती है, which is spoken from Bali to Ahor, box बंद गरो, पले पड़की बात, सुनना देखू बात, मैंने पहले दिन आप कहा था घर पे जागे शलेबस देखना, उमीद गरता हूँ आपने देखा ही होगा, अब आपके सिधी सिधी एक लाइन लिखी है, राजस्तान का सहित्य वं बोलिया, क्या लाइन लिखावा है, राजस्तान का सहित्य वं और यहां से क्यूष्ण आते हैं, हर बार क्यूष्ण आते है, मुझे आदे, 2012 या 2013, 2013 और 2016, लगातार दो कोई मेंस में, एक सवाल पूछा 15 सब्दों में लिखना है, किते नमबर मिलेंगे, आप बता देंगे, मैं बता देता हूँ, कि इस सिंपल साथ, आप में से मैं पूछाँ तो आप इक देंगे सर, सिंपल बात लिखनी है, कि डुंगरपुर तदा बांसवडा को वागडगते हैं, तदा यहां की बोली वाग एक किसी बच्चे ने आंसर लिखा, कि डुंगरपुर तदा बांसवडा को वागडगते हैं, तदा यहां की बासा वागड़ी है, तदा संत माउजी ने अपने उपदेश इस बासा में दिये थे, किसने अपने उपदेश इस बासा में दिये, उसने नहीं पूछा, किसने प्रपदेश दिये किसने नहीं दिये आप उपरवाड़ा लिख रहे थे आंसर एनफ है उसमें भी आपको दो नंबर मिलेंगे और होता क्या है कि 20,000 लोग मैंस दिये मानलो किते जार लोगों ने मैंस दिया 20,000 लोगों ने मैंस दिया इंट्रव्यू कोल होता है 2-1,000 लोगो 2,000 मानलो 22,000 लोग मैं मैं अथी 2000 लोग मानू मैं रoound fuigy में तो 20,000 लोगों का मैन्स इनमेंस पास किते होंगे 2000 मतलब 10 मैंसे एक अब 9 कोपी आंगई एक बंदे के पास मैं कोपी चेक करने वाला हो मेरे पास में 9 कोपी आई और और कौपी में वाघडी वाँसोर के अंदर लिखावा था डंगरपूर ते था बमांस्वर्ड़को अन्पर गते हैं यहां की बोली हैं तो लोगता है यह अलग है इस बच्चे को एक्ष्ट्रा जान करी है पर अब मैं क्या करूं दो मैसे डाही तो देने से रहा बाकी सबको दो दो दिये हैं दो काई क्योश्चन अदो इसको भी किते दूंगा दो पर उस बच्चे के प्रति मेरी एक समझ विक्सित होगी इसको य क्या इसका आदा नंबर उधर ज्यादा मिलना ची यह था बाकियों को डेड़ डेड़ ओने चीतर इसके किते ओने चीतर दो अपने खा गया आदा नंबर इस बच्चे को किता दे दिया जाए सड़ कोई कह सकता कि सर आदे नंबर से क्या फरक पड़ता है मैं गता हूं यदी E situation कितने चार के इसन में अधान नंबर ज्यादा ले जाएंगे आठ आठ में खेल फ़ता हूं आफ नमबर की वेल्यू क्या होती है यह आपको उस दिन समझ में आएगी कि आपने इंट्रीव्यू दिया और इंट्रीव्यू देने के बाद में आपका सेलेक्शन नहीं वा किया इंट्रीव्यू देखे हैं तो दोजार लोग इंट्रीव्यू देंगे पास हुए आट सो बढ़ती किते की थी आट सो की थी और आपको तो नहीं मिली कोई सीट आप बाहर होगे उपर ही भर गया आपके सिस्टम जीता था उता तब आपको समझ में है गार मेरी रेंग सा उसको नोकरी मिल गई वो बले कोई Comptor लगा है कोई Foods & Supply लगा है कुछ ना कुछ उसको पोस्ट मिल गई आपको बते चला कि जिसके मेरे से आठ नंबर ज्यादा थे वो तो और उपर हैं वो तो को जैसी टीयों बना है को एसुध टीयों बना है उस टाइप की पोस्ट मिली माँ लूआ आप भी सेलेक्ट हो और आपकी रेंक आए 500 और आपको मिल रहा एक कोड़ें इंस्पक्टर Jest मेरे से जिसका आठ नंबर ज्याता है जो अधर ऊपर बीडियो में कि आधि आपको बीडियो मिला है तब अर्षिक नंबर ज्यादा है रहें और तसील दार है तो आप से जिसके आठ नंबर ज्यादा है वो डिपती है, आप डिपती हो और आठ नंबर ज्यादा आप स्टम हो, उस जिन से आधे नंबर की वेल्यू समझ में आती है, गर आदा नंबर क्या निकाल के देता है, अब मैं कहता हूँ इसकी जाग वागडी आये नहीं, अगले में दो बार वागडी पूछली, आगले बार उसने चैंज किया और उसने लिख दिया गोडवडी, कहाँ लिख दिया? सिंपल उत्र यह बनता है बाली से आहोर के बीच का इलाका गोडवाड कलाता है जहांकि बोली गोडवड़ी है जो मारवड़ी की उपबोली है जिसमें नर्पती नालाय ने विसल्देव रासो लिखा था वह बलेई पूछे वह बलेई ना पूछे अपने गुषेड़ना है अपने उसके दिमाग मिठाना के आता बहुत कुछ है हलके में लेना मैं करता हूं उल्टा सावाला इसका यह बाहसा पूछी अगला पूछे बिसल्देव रासो अगला कुछन क्या देदे यह गोडवड़ इस नालाएक है यह बाहसा में लिखी गई है निखी गई फूछे बहसा बताओ वह बहसा पूछे एक पूछे बहसा पूछे बुछते रहते हैं को स्अगते हैं सब गोज सेम सेम पढ़ाते हो सब के नोट सेम सेम होते है फिर भी कुछ लोगों का सेलेक्शन होता है उनके हो जाते है उनके हो जाते हैं जिन कोछ लिखना नहीं हाता उनके नहीं होते हैं मैं हमें से कहता हूं कि जिसकी first rank आई और जो बाहर हो गया interview से उन दोनों के ज्ञान में रत्ती भर फर्क नहीं है उल्टा में तक हूं जिसका selection नहीं हो सकता ज्ञान जादा हो लिखना नहीं आता उसको उस first rank वाले का presentation जो था लिखने का वह अच्छा था चिजों को परोसने का जो तरीका था वह अच्छा था आता सब को था सबको यह चीजें पता थी क्या जो सिस्टम से बाहर वाउसको पता नहीं क्यिüs कॉंशिया कॉंशी बासा गें अंदर लिखी दी वहांने लिख्या है न्याये का सिद्धान्त है यह न्याये हो रहा है यह जरूरी नहीं होता वधर दिखण के डिख रहा नहींगे है न मह και दिख रहे आने वहां पर तब यहां से कहाँ के पीच बोली जट आपको पूछे कि खानो का दो पो आप गणा ओध नर्पती नल है कौन से किताब लिखिया है तो कौन से किताब है विशल देओ रास ऐसे लड़किया मोले खा दी पी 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 कि दी पी आगी समझ में चलो ठी अगला राजा लिखो इस बताओ देखे कल वाला चाड देखें बताओ अगला राजा कौन होना चीए आप पर गांगे कौन अचीए लगलो तो कि अग्या आप पर गांगे िको यह विग्रात् Prevention का बेटा था कि वह सन ओफ फोर्थ यह विच्छ उसके पता है बंता है पर जगदेवदा यह को बंचित को Charge कर संइंब कर दित आगि अगुगार्म जग कंटे को इसे स्विव सबyahoo और जगदेव बेटे का नाम क्या है पृच्वराज सेकन्ड तो लिख लो, इसे जगदेव के बेटे पृच्वराज सेकन्ड ने हटा दिया था, किसको अगला राजा कौन बन गया परच्विराज सेकेंड कौन आगला राजा बताओ तके परच्विराज सेकेंड सेके होग नागला या मामने बेच में अभिलेग पड़ा हांसी क्या पड़ते हैं ना MV i like प्रच्विछ अभिलेग में क क्या बताया गया है चंद्रोज पड़ा था ना वह अभिलेग इसिराजा के टााइम के 12 267 iishwiga कोंसे iishwiga कि already कउ sensing अभी लें उसके अब आप इक बात थ्मीच में लिखा वाइगी कंसे 1-5 यह पिर ये प्रशुराज लिख आ थास नाम मैंने हांसी में किल्णा बन वाए तो फांशी केंदर क्या बनवाया है किला बनवाया और इस किले की देखवाल मेरे मामा जी को सौंप दिये मामा जी का नाम और लिखता है मामा जी का नाम है गोहिल किलहन कि मामा जी का नाम क्या बता हो देगे गोहिल किलहन इस राजा के क्या लगते हैं अपने राजस्थान में लिखने का ये भी ट्रेंड था सरनेम पहले नाम बाद में गोहिल वंस है वंसों में पढ़ाता तो नाम इसका किलहन है नाम क्या बंदे का किलहन गोहिल क्या इसका वंस पर पहले वंस लिखते बाद में क्या लिखते जेसे मुहनोत नेनसी नेनसी नाम क्या उस बंदे का मुहनोत जाती है तो मुहनोत पहले लिखा आमने नेनसी बाद में बैसे गुहिल पहले लिखार कि लहन बाद लेखो 1167 इस्वी के हांसी अभी लेक के अनुसार according to Hansi inscription of 1167 80 1167 के हांसी अभी लेक के अनुसार according to Hansi inscription of 1167 80 इसने यहां पर किले का निर्मान करवाया था इसने किसने यहां कहाँ इसने यहां पर किले का निर्मान करवाया था इसने यहां पर किले का निर्मान करवाय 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 था अपने जंकल गोहिल किल हैं तो था आपने मामा गोहिल किल हैं की न्युक्ति की अगले साल काई का भील एक और मिलता ग्यारा सो अडशती इस्वी का कभगा मिलता है बीलवडा के अंद्रेक गाव पड़ता है दोड हो एक तो दोड़ नाम क्या पढ़ गया उसका दोड़ बिलेक कौनसे राजा के टाम का कौन से इस्वी का कौन से ६ढों से एक स्यूर जी के मंदर से में हम ऑुना जिह सुट सै क्कुर्डला पडाव की नाम सांगे ये मंदिर क्ला का चाल रुठी रभाणर का मंदिर मंदिर स सुथसे क्लें मंदिर इसका मतलब है ये मंदिर रहनी स का समरे во correct I लो को न ने राजा से कहीन बाहाँ कि अभीलेख में बांदि का नाम है अधि filmmakers्व देवी कि गे के नाम क्या उइसका मतलब है कि पहले तो यह सुधा कि है ऐłec updated बंद हो गई तो इसका नाम क्या पढ़ गया तो इसके एक शुहाव देवी नाम की रानी है जिसने यहां पर एक सिव जी का मंदिर बनवाए है जहां से हम एक अभिलेक मिलता है वह गाओ धोड है इसलिए उसका नाम क्या हो गया धोड़ अभिले वह मंदिर बाद में रूठि बाती है कि मेरे पती प्रिश्वी राज सेकेंड को उसका रज्य बपोती में नहीं मिला कि कैसे नहीं मिला बाप से नहीं मिला यह नहीं कि बाप राज कर रहा था रहा बाप किसको दे गया बेटे को मेरे पती नहीं यह रज्य अपनी ताकत से पराप्त किया है कि असी तो गुट चाहिए एक टाप याणकडराज से इंहें और न सोटीम ऑटी लेन जानकरी कहां सी when कौनसे अभिलेक से बाइ एक तो होता है पिता मर गया पिता मर गया तो राज किसको मिल गया बेटे को मिल गया सवभाई किसी बात ना यहां पिता राज नहीं दे गया प्रचुराज सेकिंड को यह अपर गंगे को हटाके राजा बनता है इसका हमलो ताकत से बनता है तो यह त ताकत से राजा बनाता यह जानकरी कौनसा अभिलेक देता है कौनसे मंदिर से पराप्त होता है कौनसे संद में पराप्त होता है क्या कहता है अभिलेक इसने अपना रज्य कैसे पराप्त किया है ताकत से पराप्त किया है और इसमें कौनसी रानी का नाम लिखाव है व्याद 1168 इस्वी के रुठीरानी मंदिर के दोड अभी लेक के अनुसार, दोड भीलवडा में एक जगा है? 1168 इस्वी के रुठीरानी मंदिर के दोड अभी लेक के अनुसार, दोड इस्वी के रुठीरानी मंदिर के दोड अभी लेक के अनुसार, इसने अपना रज्य ताकत से प्राप्त किया था, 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 इसके था? इसी में लिखो, आगे लिखो. इसी अभीलेक में, in this inscription, इसी अभीलेक में, in this inscription, इसकी रुथी रानी, इसकी सुहावदेवी नामकरानी का वर्णन मिलता है. इसकी सुहावदेवी नामकरानी का वर्णन मिलता है. इसकी सुहावदेवी नामकरानी का वर्णन मिलता है. विलवडा में एक जगह पढ़ती है, मेनाल. सुना है नाम? मेनाल है, तृवेणी संगा में आगे, जोगरफी पटोगे तबोर पटोगे? वहां पर इसने, शिव जी का एक मंदिर बनवाया अपनी सी रानी के नाम, रानी किसके हैं पले बढ़ेगी बात तो सुहेस्वर मंदिर का निर्मान कहां पर करवाया गया लेको अभी लेक की बात होगी लाइन छोड़के लिखना इसने मेनाल में सुहेस्वर मंदिर का निर्मान करवाया था किहीं वेंसाय को सबढा ईसके चारिए कि कि मेंनाल में सुखेश श्रमंदिरक का निर्मान करवाया था इसके श्टायर लगाना, यह दो साल पहले सबिंस्ट्रक्टर वला एक्जाम था, उसका क्यूशन था, कि प्रिछुराज मेनाल में सुहस्वर मंदिर का निरमान किसने करवाया था, किसने करवाया था, प्रिछुराज सेकिन, आरपेशी वाले क्या करते हैं, एक बार जो सवाल पुछते हैं, अगली बार उस सवाल के बना देते हैं, ओप्शन और ओप्शन को बना देते हैं सवाल, एक बार तो पुछा कि मेनाल में सुहस्वर मंदिर का निरमान किसने करवाया था, प्रिछुराज सेकिन, प्रिछुराज सेकिन मेनाल में कांचा मंदिर बनवाया, सुह राजा कूंने कलमा आपको बता रहा था किरंव और राज की दो रणिया थी एक राहनी ती सुधवब और एक राहनी थी कांचंद सुधवब का य्वा का बेड़ा जगح डय जिसने अरणा राज को जैंङन को मारा कि इसका बचपन गुजरात में बीता था आपकोो पूछेगा कौन से चौहनराजा को बचपन गुजरात गा Also, मैं आपको पूछेगा जोवैसे कोन जोवान राजा का सब्सक्रतिन कुमारपाल चलू की है कुमारपाल चलू क्यों कोमार कॉंकण की है कॉंक्रराजा नाम की है मलिकार्जुन नाम कहां का राजा मलिक demons किसके साथ नई बनती कुमारपाल् defensive क्यों करा राझल के वो कहां करा राझा का ऐसे हैं कुमार्पाल चालुके के बांजा कोने हैं और कुमारपाल चालुके है कि बांजे वह जो मलिकारजुन ने कोईकन वाला उसकी तरी मामा के साथ बनती नहीं जा लड़ गया उससे स्वमेश्वर मामा जी के आज्जने कोईकन प्रा अकर्मेंड करता है ने केवल कोईकन के राजा Malikारजुन को यह हरा था hem विल डनार देदा कॉंकन के राजा मलिकार्जुन को हराया था कौंकन के राजा मलिका अर्जुन को हराया था कौंकन के राजा मलिका अर्जुन जो कि कुमारपाल चलुक्य का सत्रु था अभी तो बोल रहा था तभी तो मामा लगेगा अर्णो राज को हराया था और विग्र राज से हार गया था दो बाते पड़ी थी नहीं कुमारपाल आपको क्या लिखाया जो कि कुमारपाल चलुक्य का सत्रु था अब यह खबरीन दूर दूर तक फेली भई कि आजकल गुजरात वालों का एक भाणजा है और उस भाणजे का नाम है स्वामेश्वर चौहान क्या नाम है और स्वामेश्वर चौहान आजकल बहुत ज़्यादा सक्तिसालियों और अभी बाय साब कौंकन की राजा क्या कूट किया है यह बाते दिर दिर पहुंची एक चेदी का राजा था अचल राज कल्चूरी का राजा कौन है एजबलपुर के आस-पास इधर जो इमिलाका था मद invite पर देस की साइड में ईसको बोलते चेदी क्या बूला करते र्यां यह यहां पे पे कली वर कासूरी वंस का शासन था क्वंचर चंशे का सासन था उर इस lamb archives का ई बाय कन क्रूचरी दिर गांज तो जिसके बारे बगवान कर्ष्ण ने का गिए जब तक निन्यान में गलतियां करूंगा तब तक तो मारूंगा नहीं और जिसे इने सोवीं गलतिकी उड़ा दूगा अजैसे शिशुपाल ने सोवीं गलतिकी सुदर्संचाकर से उड़ा दिया था उसको पढ़ते हैं अपन में चैदी का राजा कौन था शिशुपाल इस ताइम जब हम पढ़ रहें चैदी का राजा कौन है और अचल राज कल्चूरी के एक राजकुमारी यह उस राजकुमारी का नाम है करपूरी देवी क्याना हम राजकुमारी का और अचल राज कल्चूरी जो कि चैदी का राजा है उसे अपनी बेटी अपनी राजकुमारी कर पूरी जेवी के लिए अच्छा राजकुमार चाहिए वो ढूंड रहा है को अच्छा राजकुमार मिले जो राजकुमारी की साधी करें और तभी उ सारी बाते कलास में सुनता है और जैसा सरकत ने वेसा ही लिखके लाता और मेंस में सेलेक्शन भी पक्का हो जाएगा तो इसने का मैं मेर राजकुमारी करपूरी देवी की साधी किस्टे करूँगा सुमेश्वर्चाववान तो सुमेश्वर्चाववान की राणी कोन है करपूरी देवी क्वीन बराबर करपूरी देवी और कोश्टक में लिखलो चैदी के राजा अचल राज कल्चुरी की राजकुमारी चैदी के राजा अचल राज कल्चुरी की राजकुमारी प्रिंशेज ओफ चैदी ज किंग अचल राज कल्चुरी की राजकुमारी प्र 2 आता है कि अब इधरी बेठा है उजुराथ रहे इदर आपके अजमेर में चोहांद राजा प्रचिवराज स्यकेंड पर जाता है और जयसे प्रचिवराज शेकिंड मर और है उसके सफन्न होलाग तो थी कांचंदेवी और कांचंदेवी बेचारी वापस अपने पीहर चलेगे बेटे को लेके और वो बेटा स्वमेश्वर बड़ा सक्ति साली है और गुजरात वालों के तरफ से लड़ लड़के दर उदर लड़ाईयां करकर के दुस्मनों को हरा के आ रहा है तो अपना र पर अजमेर आते इसने का आगे यदि मैं अजमेर आ रहा हूं अजमेर में मेरी मूर्ति लगाओ और पापा की मूर्ति लगाओ किस की मूर्ति लगाई जाए खुद की और खुद के पिता जी की पिता जी कौन थे इसने अजमेर में किस की मूर्तियां लगवाई लगवाई इसने अजमेर में अपनी तथा अपने पिता अरणो राज की मुर्थियां लगवाई दो अनके भगते है और श्यू जी का एगण में वैद्यनातफ काओं इसने अजमेर में कौन सा मंदिर बनवाया है हिग दिए इसने अजमेर में वैद्यनात मंदिर बनवाया है कि बिल्ट वद्यनाथ टेंपल अजमेर वद्यनाथ कौनसे बगवान जी उकाते हैं तो इसने सिव जी की तो बड़ी सी मूर्ति लगवादी पिर इसको लगए यार सिव जी का अकेले का मन किसे लगएगा दोस्त भी तो अनची है न साथ में इसले एक साड़ में चोटी सी मू इसका ही है पर बर्मा और विष्णो कातों में बेठे रोब बर्मा विष्णो में इस लिख लो गौश्टक में याद रजाएगा इस बान इसी के टाइम में अभी लगवाया गया था आपका बिजोलिया कौनसा अभी लगवाया था किसने क्यों लगवाया वो हम बता इसके सासनकाल के दौरान दूरिंग हिज रिजीम इसके सासनकाल के दौरान दूरिंग हिज रिजीम कि बिजोलिय अभिलेक लगवाया गया था बिजोलिय इंस्क्रिप्शन वद इंस्टोल्ड कि बिजोलिय अभिलेक लगवाया गया था बिजोलिय अभिलेक लगवाया गया था बिजोलिय इंस्क्रिप्शन वद इंस्टोल्ड कौनसा अभिलेक लगवाया गया और बिजोलिय सा ANN in Wabhinach me इसके बारे में लिखा हुआ है कि कि इसने बिजोलिया में एक मंदीर था पारसवनाथ अन्से इसा मंदीर था u मंदिर को तर आम एसमेस्ड़ ने कहा कि एक गाउं का इसक एक गाउंयों में वह याई मनने में आप 500 यह आप गाउं के मंदर में दो कि मैं हर साल 500 रुपे दूगा ते था बता हर साल मेरे से एक जनवरी को आप इते ले लिया गरो 500 रुपे लिले से स्वामिशस्वर ने कहा कि एक गाउन ये जो रेवणा नाम का गाउन वाए, इसका जितना रेसाल रहेनु आएगा यह ना नहीं रखूंगा, ये सारा सारा मंदिर को जाएगा इसने पार्सुनात मंदिर को कौन सा गाउन में धिया ऐसा कौन सा अभी लेक के घत खता है, लिको इस अभी लेक के नुसार, according to this inscription, उपर लिखी रिखा बिजोलिया था, इस अभी लेक के नुसार, according to this inscription, इसने पार्षवनाथ मंदिर को रेवना नाम गाउंदान में दिया था, इसने पार्षवनाथ मंदिर को रेवना नाम गाउंदान में दिया था, जानेक पर्सानाह्थ मंदिर नम गाउंधान मेरी था डिनेक डिया संदे qv da उस्कु पादि लिख़ी भी ए और वू पादि अप्रताप लंकेश्वर क्या बचकी देट है कि औप ये बताऊ देगे प्रताप लंकेश्वर तया टाइटल तया था इसका कोई पुछे कौशे चोहां राजार ने प्रताप लंकेश्वर क्यों पाधि धरन की तो कौशा चोहां राजा वी लिए खूब नाम पड़ लिया, heading दालो बिजोलिया भी लेख, पहले इसका ही तीया पांचा करें, यह क्या चीज है? आगे लिखें लोग 1170 इस्वी, बिजोलिया इंस्क्रिप्शन, बिजोलिया भीलवडाम एक जगह पड़ती है, पुराना मंदिर है, जेनों का मंदिर है, जेनों में 24 भगवान जी वे, जिनमें 23 भगवान जी जो वे उनका नाम क्या था? उनके याद के अंदर बहुत बड़ा एक मंदिर बनाया गया पार्शनात मंदिर पुराना मंदिर है ना कि हम पढ़ रहे हैं कि वह जो अजे राज वह यहां पर क्या भेंट करके गया था सुने का कलस है पुराना मंदिर था स्वमेश्वर के टाइम में क्या हो स्वमेश्वर क अनेके नाम क्या था? लोलाक नाम कर गें दिगंबर जैंथे उन्होंने यहाँ इस मंदिर में कुंड बननवाया क्या बननवाय? पानीका टेंक कुंड बननवाय, पानीका टेंक बननवाय आप यह मानलो इक गाउन के इंदर फेई स्कुलänder रहाप जागे कफ्यों कर दो murders तो उस sata, उस sata २ाम क्या है? लो लाख, जो कौन सा जयन है डिद्बब मंदिर में क्या बनवायád मैं तो इसने कुंड बनवाने के बाद यहां पर अभिलेक लगवा दिया क्या लिखा रुसर तो अभी लेक को हम किस नाम से जानते हैं तो इस agreement किस ने लगवाया, क्या बनाने के बाद लगवाया और सुनना देखो। इस अभी लेक की रचना करने वाला जो बंदा है उस faleiका नाम है गुन्भध्रु, क्या नाम बंदे का गुण बदर नहीं सबीले की क्या की रचना की कम पोज किया इसको लिखने वाला जो बंदा है उसका नाम है कैसा हो लिखने वाले बंदे का नाम क्या मैं बताऊँगा अभी क्या फरक होता है इसको जो खोदने वाला बंदा इसका जो उत्किरिनक है उसका नाम है गोविंद तया केणा म情況 करने वालाही रिख लेखक क्या है और इसका उंत्केरिणक को ने लगव्ण वज़िक्षक का को न क्या है cu руг लिकने वाला हो उचे लिखन लिक रही तव जिए आप चार दिन नौट्स लिख रहे ओ इनका रचनाकार मैं हूँ, इनका रचनाकार मेरे दिमाग में मैं बोल रहा हूँ, आप लिख रहे हो, आप लेखे को, मैं क्या हूँ इनका, रचनाकार, आप क्या हूँ इनके, आप घर पे जागे अपने छोटे भाईगों को, आज जो सर ने लिखवाय था ना दिवार पे ख उत्करिन के आपका भाई क्या है मैं नोडस का क्या हूं रच यह था आप इन नोडस के क्या हो आपका भाई खोद दे तो वह क्या हो जाएगा उत्करिन का मतलब भी खोद में होता है उत्करिन का मतलब क्या होता है इस बात को मैं सिंपल लेंगे विज में समझाओ कि महाभारत महाबार्त की रचना किस ने की वेद व्यास महाबार्त की रचना किस ने की महाबार्त लिखी किस ने की गनेश जी कि महाभारत लिखी किसने है कि मतला वेद्व्यास मेरी तरह कोई रहें जो चेर पर आगे बेट गए वन्गनेश के लिखनेश की रीटिंग अच्छी थी पी और धिए इंग के राइटिंग निखת करें कि देने के रची नैगे नीए उबुदवर के कदापि गनेशिची राजियों और आपनी राइटिंग आपको देदे तो आपकी प्राइट अच्छी हों soo KBooks какое दिव्यास महाुभारत के लिखक ko Neumbeja extret Olie ariansे भिलेग來了 kole A रचना करने वाला कोन है लिखने वाला कोन है खोदने वाला कोन है पले बड़ी बात लिखो पार्सोनाथ मंदिर में इन पार्सोनाथ टेंपल पार्सोनाथ मंदिर में इन पार्सोनाथ टेंपल पार्सवनाथ मंदिर में, इन पार्सवनाथ टेंपल, डिगंबर जैन लोलाक ने यह अभिलेक लगवाया था, डिगंबर जैन लोलाक ने यह अभिलेक लगवाया था, डिगंबर जैन लोलाक ने यह अभिलेक लगवाया था, दिगंबर जैन लोलाख, इंस्टोर दिश एंस्क्रिप्टिप्टन, लिगो रचनाकार, इंग्लिस में लिगो कमपोजर, रचनाकार, लिगो लिगो गुण भद्र, लेखक राइटर केशव, राइटकी रिनक एनग्रेवर गोविंद। यहытा है और दीजुशल से अभीलेग के अनुसार एकोर्डंग डुुठ दुस सक्रिपेशं। इस अभीलेग के अनुसार एकोर्डंग डुस इस आगे पीजा पैसर लगा दो जिवन पैसार के अर्डपार उनुछ। बताई थी मेने बाते हैं। सम्झाय था ना एक दिन है। लेगलो चौहान वत्स गोत्र ये ब्राह्मन है। चौहान सार ब्राह्मनो वत्स गोत्रा। चौहान सार ब्राह्मनो वत्स गोत्रा। चौहान वत्स गोत्र ये ब्राह्मन है। कौन से गुत्र के ब्रामण है अगले पॉ compressor में लिखो वासु देवने सांबर जहील का निर्मान करवाया प्डङया बहुए मेरि सारी बात नहीं है वासु देवने सांबर जहील का surface अंदुरहington वासु देव ने सांबर जील का निर्मान करवाया वासु देव बिल्ट लेक सांबर अगला पॉइंट लिखो विग्राज चतुर्थ ने दिल्ली पर विजय प्राप्त की विग्राज फॉर्थ गॉट विट्री ओवर दिल्ली विग्राज चतुर्थ ने दिल्ली पर विजय प्राप्त की, विग्राज फॉर्थ गोट विक्ट्री ओवर दिल्ली, विग्राज चतुर्थ ने दिल्ली पर विजय प्राप्त की, विग्राज फॉर्थ गोट विक्ट्री ओवर दिल्ली, अगला पॉइंट लिखु, स्वमेश स्वामेश्वर ने पार्षवनाथ मंदिर को रेवना नाम गाउंदान में दिया। नाम गाउंदान में दिया। नाम ख़न गाउंदान में दिया। झाल उनाम गाउंदान में दिया। जार्षवना गाउंदान झाल झाल